एपिसोड की शुरुआत कैंटरबरी के एक फ्लैशबैक से होती है। एडी होल्डन को शिप में मौजूद इंग्रेडिएंट से कॉफ़ी बनाना सिखा रही थी। इसमें वो मैचस्टिक के हपर हेड को फास्फोरस के लिए यूज़ करती है और उसे होल्डन को टेस्ट करने के लिए देती है। इस समय होल्डन का एक्सप्रेशन देखने लायक था। दोनों एक दूसरे को इस मोमेंट में अपना इंट्रोडक्शन देते हैं। एडी को अपने लास्ट वर्ड रिपीट करते हुए दिखाया जाता है और स्क्रीन के ऊपर बहुत सारी ब्लाइंडिंग लाइट्स गिरने लग जाती है। अब एक बार प्रेजेंट में आते हैं। होल्डन जो कि इस वक्त नाइट शिप के ऊपर था, वो अपने इमोशन से बाहर आ जाता है। एलेक्स होल्डन को प्रेजेंट सिचुएशन के बारे में बताता है कि उन लोगों को कैंटरबरी के मलबे से खतरा है। एलेक्स होल्डन को समझाता है कि वो कैंटरबरी के मलबे से बचने की पूरी कोशिश कर रहा है, लेकिन फिर भी उन लोगों का रास्ता पूरी तरह से क्लियर नहीं है। एलेक्स शिप को और हार्ड मैकेनिज्म में सेट कर देता है और उसके इंजन चालू कर देता है। नाइट के अंदर मौजूद सभी लोग अपने आप को बेल्ट से बाँध लेते हैं। नाइट सबसे पहले स्कूपली को हिट करता है और स्कूपली दो पार्ट्स में बढ़ जाती है। डेब्रिस के बहुत सारे टुकड़े नाइट से टकरा जाते हैं और नाइट पूरी तरह से स्पिन करने लग जाता है। नाइट का एक हिस्सा थोड़ा सा बैंड हो जाता है और उसके तीन इंजन में से एक इंजन अंदर की तरफ़ मुड़ जाता है। डेब्रिस के कुछ टुकड़े नाइट से आकर टकराते हैं, जिसके कारण नाइट का एयरलॉक डोर खुल जाता है और कैबिन के अंदर से एयर प्रेशर बाहर की ओर मूव करने लग जाता है। होल्डन किसी तरह से रास्ता बनाकर फ्लोर से नीचे चला जाता है और वो अपने हाथों से इंटीरियर एयरलॉक को बंद कर देता है। एमोस और नाओमी दोनों ही शिप के अंदर हो रही स्पार्क्स को बंद करने की कोशिश कर रहे थे। नाइट कैंटरबरी के मलबे से निकलकर दूर पहुँच जाता है। होल्डन एलेक्स को उस स्टील शिप का पीछा करने के लिए कहता है, जिसके हमले के कारण कैंटरबरी पूरी तरह से खत्म हो चुकी थी। होल्डन की बात से वहाँ पर कोई भी एग्री नहीं करता। नाओमी तो बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो जाती है। एमोस होल्डन को वार्न करता है कि शायद वो लोग अपना पीछा किया जाना पसंद न करें और उन लोगों के ऊपर पलटकर अटैक कर दें। होल्डन किसी की भी बात नहीं सुनता। वो उस अनजान शिप के गायब होने से पहले ही उसे ट्रैक कर लेना चाहता था। होल्डन एलेक्स को उसका पीछा करने की इंस्ट्रक्शन देता है, लेकिन एलेक्स होल्डन की बातों को इग्नोर कर देता है। तब होल्डन एलेक्स को हटाकर खुद ही उसकी सीट के ऊपर बैठ जाता है। नाओमी उस वक्त तुरंत ही एक्टिव हो जाती है और वो स्क्रीन के ऊपर कुछ बटन्स दबाकर सिस्टम को पूरी तरह से लॉक कर देती है। होल्डन नाओमी की तरफ़ गुस्से से देखने लग जाता है, जबकि नाओमी उस मोमेंट पे चुप रहती है। होल्डन गुस्से से पैर पटकने लग जाता है। सेरेस पे कैंटरबरी के आइस लाने का इंतज़ार किया जा रहा था और उसकी देरी को वो लोग नोटिस कर चुके थे। सेरस पे डिटेक्टिव मिलर शावर ले रहा था। उसने अपने बालों में शैम्पू लगाया हुआ था। तभी वाटर रेशनिंग अलार्म बजने लग जाता है और उसका पानी खत्म हो जाता है। मिलर उसी हालत में काम में निकल जाता है। उसकी मुलाकात रास्ते में एक लोकल वेंडर से होती है। वो आदमी मिलर को बताता है कि वाटर शिपमेंट लेट नहीं हुई थी। अंदर मौजूद लोगों ने उसे डिले कर दिया था।
वो आदमी मिलर को बताता है कि एक शिपमेंट के लेट होने से लोग प्यासे होने लग जाते हैं और दो शिपमेंट के लेट होने से लोग मरने लग जाते हैं। मिलर अपने स्टार हेलिक्स क्रेडेंशियल को यूज करता है और उनको असेस करके वो जूली माओ के अपार्टमेंट के अंदर घुस जाता है। मिलर वहां पहुंचकर जूली माओ के मैसेजेस को चेक करने लग जाता है। वो जूली माओ के फादर पियरे माओ का लास्ट मैसेज सुनता है। जूली के फादर जूली को घर लौटने के लिए कह रहे थे और उसके घर न लौटने पर वो उसके रेसिंग शिप रेजर ब्लैक को बेच देने की धमकी दे रहे थे। मिलर जूली के मैसेज को भी सुनता है। जूली अपने फादर को कह रही थी कि वो उन्हीं के ऊपर गई थी और वो उनके इस तरह के झांसे में नहीं आएगी। मिलर को वहीं पर जूली की माला मिल जाती है। वो उससे खेलते हुए जूली के लास्ट मैसेज को बहुत ध्यान से सुनता है। मिलर जूली के क्लोजेट को चेक करने लग जाता है। वो वाटर राशन को चेक करता है। उसे वाटर राशन फुल दिखाई देता है। वो अपने हेड के शैम्पू को वहीं पर क्लियर कर लेता है। न्यूयॉर्क में UN under secretary general साडावीर एरिराइट अवासाराला को एक बेल्टर को 20 घंटे पानी से बाहर रखने के बारे में क्वेश्चंस करने लग जाते हैं। एवासराला अपनी बात को उनसे कहना ही चाहती थी, लेकिन वो उसकी बात सुनने से इग्नोर कर देते हैं। उन्हें लगता है कि एवासराला बिना बात के एक बेल्टर के ऊपर ग्रेविटी टॉर्चर कर रही थी। एरिन राइट एवासराला को उस बेल्टर को पानी के ही अंदर रखकर उससे पूछताछ करने के लिए सजेस्ट करते हैं। एवासराला बेल्टर से पूछताछ करने लग जाती है। बेल्टर को अब पानी के एक टैंक के अंदर रख दिया गया था। बेल्टर के पास से स्टील टेक्नोलॉजी मिली थी, जो कि बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी थी। बेल्टर उस टेक्नोलॉजी के बारे में एवासराला को कुछ भी बताने से मना कर देता है। इधर शिपिंग शटल नाइट पर सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब हो चुकी थी। उन लोगों का रेडियो डेड हो चुका था। शिप में सिर्फ चार घंटे की ऑक्सीजन बची हुई थी और उन लोगों के पास शिपिंग एज तक पहुंचने जितना ही फ्यूल बचा हुआ था। नाइट पर मौजूद क्रू चिंता करने लग जाता है कि बिना रेडियो के वो लोग किसी से भी कांटेक्ट नहीं कर पाएंगे और उन लोगों को लॉस्ट मान लिया जा सकता था। उन लोगों की सबसे पहली प्रायोरिटी रेडियो को फिक्स करना था। नाओमी उन लोगों को बताती है कि सर्किट बोर्ड पूरी तरह से खराब हो चुका है, यानी रेडियो एंटीना बाहर से डैमेज हुआ था। होल्डन बाहर जाकर एंटीना ठीक करना चाहता था। एलेक्स उन लोगों को ध्यान दिलाता है कि बाहर का एयरलॉक डोर पहले ही खराब हो चुका है। अब एकमात्र एयरलॉक डोर के खुलने से वो लोग एयर प्रेशर के कारण बड़ी मुसीबत में फंस सकते थे। होल्डन रेडियो को ठीक करने के लिए इस रिस्क को भी लेने के लिए तैयार हो जाता है। नाओमी एमोस को भी होल्डन के साथ जाने के लिए कहती है। शेड को तभी पैनिक अटैक्स आने शुरू हो जाते हैं। होल्डन उसे काम डाउन करने के लिए एक सेडेटिव स्ट्रिप खिला देता है। होल्डन एमोस के साथ एंटीना के पास पहुंच जाता है। होल्डन को एंटीना मुड़ा हुआ दिखाई देता है। एंटीना में से कुछ कुछ स्पार्क्स भी हो रहे थे। सेरस स्टेशन पर मिलर और हैवलॉक दोनों को ही स्वांकी लोअर लेवल पर बुलाया जाता है। वहां पर ग्रीन स्पेसेस में कुछ मिस्टीरियस डार्क पैचेस आने लगे थे। ऑफिसर्स को डाउट था कि कोई लोकल गैंग उन लोगों के वाटर को चोरी कर रहा था। हैवलॉक लोकल ऑफिसर को देखकर उसे कुछ टिप्स देने लग जाता है और उसे बेल्टर के व्यू से उस जगह को देखने के लिए कहता है। लोकल ऑफिसर हैवलॉक के हाथ में एक कैक्टस प्लांट थमा देता है और वो उस कैक्टस प्लांट को अपने व्यू से देखने के लिए कहकर वहाँ से चला जाता है। इधर नाइट के ऊपर होल्डन और एमोस दोनों ही रेडियो के एंटीना को ठीक करने की कोशिश कर रहे थे। होल्डन एक रेंच से बैंड हुए एंटीना को ठीक करने की कोशिश करता है, लेकिन रेंच उसके हाथ से निकलकर स्पेस में गुम हो जाता है। होल्डन एमोस को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए उससे अर्थ के बारे में बात करने लग जाता है कि वो अर्थ पे कौन सी जगह को बिलोंग करता है। एमोस भी बहुत ज्यादा डरा हुआ था। वो होल्डन की इन बातों को इग्नोर करके उसे कहता है कि उसे लगता है कि वो लोग कुछ समय के बाद बढ़ने ही वाले हैं। होल्डन एमोस को इन बातों से ध्यान हटाने के लिए कहता है, लेकिन एमोस होल्डन को बताता है कि उसे नाओमी ने कहा है कि अब कुछ भी नहीं हो सकता था। होल्डन एमोस की इस बात को सुनकर रह जाता है। वो समझ जाता है कि एमोस नाओमी को उससे ऊपर कैप्टन समझा करता था। नाइट के अंदर एलेक्स थोड़ा थोड़ा बेसुध होने लगा था। इधर नाओमी बोर्ड के ऊपर वर्क कर रही थी। बाहर होल्डन एमोस से पूछता है कि क्या वो और नाओमी एक साथ हैं? एमोस होल्डन की इस बात का जवाब नहीं दे पाता। एमोस होल्डन को एक ड्रिल पास करने के लिए कहता है। अंदर एलेक्स बहुत ज्यादा बेसुध हो चुका था। शेड एलेक्स को अलग हटा देता है और वो उसकी ब्रीदिंग रेट चेक करता है। एलेक्स की ब्रीदिंग रेट बहुत बुरी स्थिति में पहुंच चुकी थी। शेड अपने ब्रीदर को एलेक्स के ब्रीदर से ज्वाइन कर देता है, लेकिन कनेक्शन लीक होने की वजह से उसके अंदर की एयर लॉस्ट हो जाती है। होल्डन और एमोस दोनों ही एंटीना को पूरी तरह से ठीक कर चुके थे। नाओमी अंदर से उन लोगों को बताती है कि उसे अभी भी सिग्नल नहीं मिल रहा था। होल्डन ये सुनकर बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाता है और वो एंटीना को अपने पैरों से किक करने लग जाता है। उसके किक करने से पावर रिस्टोर हो जाता है और एंटीना रेडियो से कनेक्ट हो जाता है। होल्डन एमोस के साथ नाइट के अंदर पहुंच जाता है। वो लोग एयरलॉक को सील कर देते हैं और शिप को प्रेशराइज करने लग जाते हैं। एलेक्स लगभग बेहोशी की हालत में था। शेड की भी कंडीशन बहुत ज्यादा नाजुक थी। होल्डन शेड को सीपीआर देने लग जाता है। शेड तुरंत ही होश में आ जाता है, लेकिन उसके चेस्ट में इतना पेन हो रहा था कि वो जोरों से चिल्लाने लग जाता है। उस थोड़े मोमेंट के लिए सभी लोगों को रिलीफ मिलता है। न्यूयॉर्क में एवा सराला एरिन राइट को कन्विंस कर लेती है कि उन्हें बेल्टर को फर्दर इंटेरोगेशन के लिए ल्यूना पे भेज देना चाहिए। एवा सराला यहाँ पर लूना यानी कि मून के बारे में बात कर रही थी। एरिन राइट बेल्टर को ल्यूना में भेजने में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं था, क्योंकि ऑलरेडी उनका बजट उस मोमेंट पे बहुत ज्यादा कम हो चुका था। एवा सराला तुरंत ही सेक्रेटरी जनरल के ऑफिस में जाके क्रिस चेन से कांटेक्ट करती है। क्रिस चेन एवा सराला की बातों पर बिलीव कर लेता है कि ओपीए स्टील्थ वेपन बनाने की कोशिश में लगा हुआ था और एरिन राइट जानते हुए भी चुप था। एरिन राइट का मानना था कि अगर अर्थ अपने पास पूरे रिसोर्सेज होते हुए भी स्टील्थ वेपन नहीं बना सकता है तो बेल्टर्स जो कि बहुत ज्यादा गरीब हैं वो किसी भी हालत में स्टील्थ वेपन नहीं बना सकते थे। एवा सराला उनको समझाने की कोशिश करती है कि बेल्टर्स मार्स के साथ अलायंस करके स्टील्थ वेपन प्रोड्यूस कर सकते थे और वो लोग इसे अर्थ के खिलाफ इस्तेमाल कर सकते थे। एरन राइट का मानना था कि अभी उन लोगों के बीच में एक कोल्ड वॉर चल रही है, जिसके कारण कोई भी ब्लड शेड नहीं हो रहा था, लेकिन अगर वो दोनों पावर आमने सामने आ गई तो बहुत ज्यादा तबाही हो सकती थी। एवा सराला एरिन राइट को बताती है कि अब कोल्ड वॉर का समय बीत चुका है और कुछ नया उन लोगों के सामने जल्दी ही आने वाला है। नाइट के ऊपर सर्वाइवर्स के सामने एक नई प्रॉब्लम आ जाती है। एंटीना का सिग्नल रिपेयर होने के बाद भी बहुत ज्यादा वीक था। होल्डन एम्पलीफायर यूज करने का सजेशन देता है। एमोस उन लोगों को बताता है कि एम्पलीफायर यूज करने में उन लोगों की बहुत सारी पावर वेस्ट हो जाएगी, लेकिन नाओमी का मानना था कि वो इस काम को बिना पावर के वेस्ट किए कर सकती थी। नाओमी सभी लोगों से उन चीजों को पावर सप्लाई से हटाने के लिए कहती है जो कि उस वक्त यूज में नहीं आ रही थी। सभी लोग नाओमी के कहे अनुसार काम करने लग जाते हैं। शेड जो कि बहुत ज्यादा गुस्से में था, वो एडी के ऊपर कुछ comment कर देता है कि सभी लोग उसके कारण इस मुसीबत में पड़ चुके थे, क्योंकि अभी तक वो लोग ये समझ रहे थे कि एडी ने ही उस डिस्ट्रेस कॉल को हेडक्वार्टर में ट्रांसफर किया था, जिसके कारण वो सभी लोग मुसीबत में पड़ चुके थे। होल्डन ये सुनकर शेड से लड़ाई करने लग जाता है। नाओमी उन लोगों की लड़ाई को रुकवाती है और उन लोगों को बताती है कि वो लोग लड़ाई करके एयर को वेस्ट कर रहे थे। सेरस पे मिलर और हैवलॉक दोनों ही इलीगल टैप को ट्रेस करते हुए वाटर लाइन के लोअर लेवल पर पहुंच जाते हैं। हैवलॉक अभी भी अपने हाथ में कैक्टस को पकड़े हुए था। वो मिलर को बताता है कि उसके दिमाग में कैक्टस को लेकर एक प्लान है। एक मेंटेनेंस वर्कर जो कि उस वक्त मिलर और हैवलॉक दोनों की ही मदद कर रहा था, उसने अपने बॉडी के ऊपर एक ओपीए टैटू बनवाया हुआ था। मिलर उस टैटू को देखकर उसके ऊपर comment कर देता है। तब वर्कर मिलर को बताता है कि उसका बॉस भी उसी के समान टैटू बनाए हुए है। थोड़े से इन्वेस्टिगेशन करने के बाद उन लोगों को इलीगल टैप मिल जाता है। वो लोग उसको फॉलो करते हुए हायर लेवल के एक वेयर हाउस में पहुंच जाते हैं। वहां पर उन लोगों को कुछ बेल्टर टीनेजर्स दिखाई देते हैं जो कि ग्रे वाटर को ड्रिंकिंग के लिए बेचने की तैयारी कर रहे थे। डियागो को छोड़ के वहां मौजूद सभी टीनेजर्स मिलर और हैवलॉक को देखकर भाग जाते हैं। मिलर डियागो को धमकाने लग जाता है कि वो इतनी ज्यादा क्वांटिटी में वाटर को स्टील कर रहा था कि वो लोगों की नजरों में इजीली आ गया था। मिलर डियागो को ग्रीगा की टेरिटरी से वाटर चुराने के लिए धमकाने लग जाता है। वो उसे कहता है कि जेब काटना और किसी को पीकर मारना अलग बात है, लेकिन सेरस में पानी चोरी करना बहुत बड़ा अपराध है। ऐसा लगता है कि डियागो मिलर की इन बातों को इग्नोर करता है। मिलर एक चाकू निकाल लेता है और वो उस बच्चे के हाथों के बंधन को काट देता है। वो डियागो को पानी से दूर रहने के लिए वार्न करता है और उसे वहां से जाने देता है। अर्थ पर अवासराला को एक मैसेज मिलता है। बेल्टर प्रिजनर हैकी सोबोंग ने लूना जाते वक्त सुसाइड कर लिया था। उसने एंटी ग्रेविटी को यूज करके सुसाइड करने की कोशिश की थी। तब यूएन ने अर्थ की ग्रेविटी को यूज करके उसे तकलीफ पहुंचाने की कोशिश की, लेकिन इसके कारण उसकी मौत हो गई थी।
नाइट पर नाओमी स्कोपोली की बीकॉन को निकाल लेती है। वो उस पर लिखे हुए कुछ मार्क्स को पढ़ती है और सब लोगों को बताती है कि वो लुटेरों का हार्डवेयर नहीं था, वो मिलिट्री का था, यानी कि उसके ऊपर मार्शियन सीरियल नंबर्स लिखे हुए थे जो कि मार्स को बिलोंग करते थे। एलेक्स को इन बातों का कोई भी सेंस समझ में नहीं आता। होल्डन को ऐसा लगता है कि मार्स ने अपनी स्टील्थ कैपेसिटी को दिखाने के लिए कैंटरबरी को जानबूझकर निशाना बनाया था। वो सभी लोग अपने आप को फंसा हुआ महसूस करने लगे थे। एमोस उन लोगों को कहता है कि उन लोगों को पहले बचने की कोशिश करनी चाहिए और बाद की बातें वो लोग बाद में देखेंगे। इधर नाओमी रेडियो को पूरी तरह से ठीक कर लेती है और वो लोग अपनी शिप को रेस्क्यू करने का मैसेज भेज देते हैं। सेरस के डॉकयार्ड पर मिलर को जूलिया से रिलेटेड कुछ लीड्स मिली थी और वो उन्हें इन्वेस्टिगेट कर रहा था। डॉक मास्टर मिलर को बताता है कि रेजर बैक का उसकी फाइल्स में कोई भी रिकॉर्ड नहीं है, क्योंकि वो लोग अमीर लोगों के रिकॉर्ड्स को नजरअंदाज कर दिया करते हैं। मिलर डॉक मास्टर को जूली की पिक्चर दिखाता है। वो आदमी उस पिक्चर को देखकर हंसने लग जाता है और उसे बताता है कि ये चेहरा भूलने लायक का नहीं था। डॉक मास्टर मिलर को बताता है कि वो शिप लेकर यहाँ से जाने वाली थी, लेकिन एक आदमी उसे परेशान करने लगा था। जब उस आदमी ने जूली के ऊपर हाथ डाल दिया था, तब जूली उसको डेक पर ही छोड़कर चली गई थी। डॉक मास्टर मिलर को बताता है कि जूली स्कोपली पे वहाँ से चली गई थी और उसके साथ कुछ ही क्रू मेंबर्स थे। नाइट पर सर्वाइवर्स अपने मैसेज के रेस्पॉन्स का वेट कर रहे थे, तभी कंसोल बीप करना शुरू कर देता है, यानी कि उनका मैसेज रिसीव हो चुका था। थोड़े समय बाद ही उनको एक मैसेज आता है कि एक शिप उनको रेस्क्यू कराने के लिए रास्ते में है। सर्वाइवर्स के पास बहुत कम एयर बची हुई थी और वो उसी को यूज करके रेस्क्यू शिप के आने का वेट कर रहे थे। एलेक्स कुछ कंट्रोल सिस्टम के बटन्स को दबाता है और वो देखता है कि उनको बचाने वाला शिप डोनेगर था, जो कि मार्स की नेवी को बिलोंग करता था। सभी सर्वाइवर्स एलेक्स के मुंह से ये सुनकर डर जाते हैं, क्योंकि उन लोगों ने मार्स के नेवी शिप के साथ अपनी लोकेशन शेयर कर दी थी। सेरिस के अपर मोस्ट लेवल मेडिना में कैंटरबरी की डिसअपीयरेंस के बारे में सभी लोग जान चुके थे। हैवलॉक ब्रोथल के अंदर जिया से मिलने के लिए चला जाता है। उसने अपने हाथ में कैक्टस पकड़ा हुआ था। वो जिया के सामने आते ही उसे कैक्टस पकड़ा देता है। मिलर जूली की डेटिंग प्रोफाइल को चेक करता है। उसे एक प्रोफाइल जूली से मैच करती हुई मिल जाती है। मस तभी मिलर के पास आती है और उससे जूली के बारे में पूछने लग जाती है। मिलर मस को बताता है कि जूली सेरेस के ऊपर नहीं है। मस जूली की प्रोफाइल पिक्चर को देखती है। उसे जूली की जॉ लाइन पर कुछ बर्थ मार्क्स दिखाई देते हैं। उसे आश्चर्य होता है कि इतनी अमीर बच्ची ने अपने चेहरे से इन बर्थ मार्क्स को क्यों नहीं हटाया था। मिलर मस को बताता है कि उसके बर्थ मार्क को उसके पेरेंट्स ने ठीक कर दिया था और अब सिर्फ उसके कुछ निशान ही बचे हुए हैं। मिलर मस को बताता है कि जूली खुद इन निशानों से छुटकारा नहीं पाना चाहती थी क्योंकि वो अपने पेरेंट्स से विद्रोह करती थी। मस इस मामले में मिलर का मजाक उड़ाने लग जाती है कि क्या जूली ने खुद आकर उसे ये बात कही थी। मिलर मस की इस बात पर हंस देता है। नाइट के ऊपर सभी सर्वाइवर सोच में डूबे हुए थे कि अब वो लोग क्या कर सकते हैं। होल्डन उन लोगों को बताता है कि सिर्फ वही लोग जानते हैं कि कैंटरबरी के साथ क्या हुआ था और अगर डोनेगर भी उन लोगों के साथ ऐसा करेगा तो किसी को भी उस बारे में पता नहीं चल पाएगा। होल्डन तुरंत ही सीट के ऊपर बैठ जाता है और वो उसके ऊपर बैठकर अपना एक मैसेज ट्रांसमिट करने लग जाता है, जिसमें वो सब लोगों को बताता है कि उसका नाम जेम्स होल्डन है और वो नाइट नाम की एक शिप के ऊपर से बोल रहा है, जहां पर कैंटरबरी के फाइव सर्वाइवर्स मौजूद हैं। वो ये भी बताता है कि उन लोगों को एक एसओएस फेक सिग्नल मिला था, जिसके कारण कैंटरबरी पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो गई थी और अब वो लोग मार्स की एक नेवी शिप के निशाने पर हैं। वो सभी लोगों को बताता है कि ये उनके लिए एक ट्रैप भी हो सकता था। सभी लोग होल्डन को मैसेज को बोलने से रोकने लग जाते हैं। नाओमी और शेड होल्डन को वहां से हटाने की कोशिश करते हैं। एमोस अपनी पिस्टल को निकाल लेता है और वो होल्डन को निशाने पर ले लेता है। एमोस नाओमी से पूछने लग जाता है कि क्या वो उसके ऊपर गोली चला सकता है। होल्डन उन सभी लोगों को समझाने की कोशिश करता है कि वो लोग पहले ही मर चुके हैं। नाओमी भी एमोस को गोली चलाने से मना कर देती है। होल्डन अपने मैसेज को जारी रखता है। होल्डन अपने मैसेज को खत्म करके अपने सभी साथियों को बताता है कि उसके इस मैसेज की सिर्फ एक स्टेशन पर पहुंचने की देरी है और उसका वो मैसेज हर जगह वायरल हो जाएगा और सभी लोगों को मार्स के बारे में पता चल जाएगा। एलेक्स उन लोगों को बताता है कि उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता क्योंकि डोनेगर ने अपने जैमर्स लगा रखे होंगे जो कि उनके मैसेज को ब्लॉक कर सकते थे। डोनेगर नाइट तक पहुंच जाता है। उसकी डॉकिंग आर्म निकलकर नाइट शटल को अपने शिकंजे में ले लेती है और उठाकर हैंगर बे की तरफ ले आती है। नाइट की पावर डाउन हो जाती है। उसके अंदर स्पार्किंग अभी भी हो रही थी। मार्श के लोग, जिन्हें कि मार्शियंस बोला जाता था, वो लोग वहां पर पहुंच जाते हैं। सब जगह स्मोक फैल चुका था। मार्क्स की आर्म ट्रूप वहां पर अपने वेपन्स लेकर पहुंच जाती है और वो सभी सर्वाइवर्स को अपने निशाने पर ले लेते हैं। उनकी लेजर्स स्मोक को कट करने लग जाती है और एक आवाज उन सभी लोगों को बताती है कि अब वो लोग मार्शल कांग्रेशनल रिपब्लिक यानी कि एमसीआर के प्रिजनर हैं।